Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं Rama kaushal, देखिए आज आपके सामने दोबारा से एक बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये बहुत ही इजी डिज़ाइन है, इसे कोई भी बिगनर बना सकता है। ये देखिए, आप इसे किसी भी cardigan में, जेंट्स sweater में, लेडीज sweater में, बॉय sweater में, सेट में, बेबी जो हम सेट्स बनाते हैं उसमें, और जो हम बच्चों के लिए अंदर की sweater बनाते हैं उस पर भी आप ये डिज़ाइन डाल सकते हैं। बहुत इजी डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड्स इसे बनाते हैं, ये कैसे मैंने बनाया है। तो इससे सबसे पहले देखिए मैंने यहाँ पर इस पैटर्न के लिए जो है वो थर्टी थ्री स्टिचेस रखे हैं। तैंतीस स्टिचेस जो है वो मैंने पैटर्न के लिए रखे हैं, अपने डिज़ाइन के लिए रखे हैं। तो इसके जो दो स्टिचेस स्टार्टिंग का और लास्ट का जो ये मेरे एस स्टिचेस हैं ये मैंने एक्स्ट्रा रखे हैं, ठीक है। तो ये चार चार फंदों का डिज़ाइन है, चार चार बार ये रिपीट होगा, ठीक है। चार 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 इस तरह से फंदे मैंने डाले हुए हैं। तो हमने कैसे स्टार्ट करना है मैं स्टार्टिंग से आपको यहाँ पर बताऊंगी। पहला तो हमारा एस स्टिच ऐसे। अब देखिए हमने एक दो तीन, पहले तीन जो स्टिच है ये सीधे बनाने हैं, फिर एक स्किप करना है, फिर एक दो तीन, फिर स्किप, एक दो तीन, और इसे फिर दोबारा से ऐसे उतार लेना है बिना बुने, एक दो तीन। इसी तरह से हमने अपनी पूरी रो जो सीधी रो है हमारी फर्स्ट रो, ये हमने कंप्लीट करनी है। और लास्ट में एक घर सीधा। अब आते हैं हम इसकी रॉन्ग साइड पर अपनी सेकंड रो में। तो सेकंड रो देखिए, पहला स्टिच बिना बुना उतारना है और ये एक दो तीन, तीन स्टिच उल्टे, और जो हमारा ये बिना बुना स्टिच था ये भी हमने ऐसे ही उतारना है, ठीक है। तो देखिए एक दो तीन, ये हमने दोबारा ऐसे ही स्लिप कर देना है। बहुत ही इजी डिज़ाइन है पर बनकर बहुत सुंदर आता है। अगर आप कुछ सिंपल सा बनाने की सोच रहे हो, सिंपल से डिज़ाइन बनाने की कुछ सोच रहे हो, तो ये डिज़ाइन ज़रूर डालें। तो ये हमारी सेकंड रो जो है वो कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं हम इसके थर्ड रो पे। तो थर्ड रो हमने देखिए कैसे बनानी है। पहला हमने सीधा उतारना है, ठीक है।
एक घर सीधा एक उल्टा, ये एक सीधा एक उल्टा। अब देखिए जो हमने यहाँ पर स्लिप किया था ये हमने सीधा बुनना है, ये हमारा सीधा आना चाहिए। अब दूसरा उल्टा, एक सीधा, दूसरा उल्टा, और ये देखिए फिर हमारा दोबारा से यहाँ पर वही घर आ गया, ये हमारा सीधा आना चाहिए। तो इसी तरह से हमने ये पूरी रो जो है अपनी वो बना लेनी है। ये थर्ड रो भी मेरी कंप्लीट हो गई है। अब हमने ये फोर्थ रो बनानी है। इसकी जो फोर्थ रो है वो पूरी उल्टी बनेगी। ये इसकी फोर्थ रो। अब आते हैं हम इसकी फिफ्थ रो पर अपनी राइट साइड पे। पहला एस स्टिच। अब आप देखिए आपने कहाँ पर इसमें, ये देखिए हमने यहाँ पर जो है एक फंदा ऐसे ही उतारा था बिना बुने, ठीक है। तो अब हमारे यहाँ पर, यहाँ पर जो ये फंदा है ये हमारा एक स्लिप होगा। ये देखिए ये सीधा, अब ये अगला सीधा, और एक दो तीन, अब ये सीधा, एक दो तीन, ठीक है। अब ये सीधा उतारना है हमने, एक दो तीन। अब ये हमने बिना बुने बन, उतारना है और उसके साथ एक दो तीन, यही हमने पूरी सिलाई जो है अपनी फिफ्थ रिपीट करनी है। बस हमने थोड़ा यहाँ ध्यान रखना है कि आपने यहाँ पर पहला धागा जो है, पहला फंदा आपने यहाँ पर स्लिप किया था, तो अब फिफ्थ रो में हमने जो फंदा है वो यहाँ पर इसे एक घर पहले स्लिप करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे तीन घर सीधे बनेंगे और इसके साथ वाला जो फंदा है यहाँ पर हमारा एक स्लिप होगा। तो इसको मैं पूरा डिज़ाइन को अपने बना लेती हूँ और लास्ट में हमारे दो घर सीधे, ये हमारी फिफ्थ रो। अब जो हमारी सिक्स्थ रो है ये हमारी थर्ड रो की तरह बनेगी, सॉरी सेकंड रो की तरह बनेगी। ये देखिए ये हमने स्लिप किया, एक दो तीन, तीन घर उल्टे, ये स्लिप किया, एक दो तीन, और अगला ये देखिए ये स्लिप किया। अगली सिलाई में स्लिप किया था सीधी सिलाई में, वही हमने अपनी उल्टी सिलाई में भी स्लिप करना है। अब आते हैं हम इसकी सेवन्थ रो पे। तो सेवन्थ रो देखिए, एक सीधा एक उल्टा, और देखिए ये हमने फंदा जो है वो स्लिप किया है, ये हमारा सीधा, फिर एक उल्टा, फिर एक सीधा, फिर एक उल्टा, और ये देखिए ये सीधा, ये हमने सीधा बनाना है। फिर एक उल्टा, सीधा, उल्टा और ये सीधा। तो इसी तरह से हमने अपनी सेवन्थ रो जो है वो कंप्लीट कर, ये सेवन्थ रो हमारी कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं हम इसकी एट्थ रो पे। एट्थ रो है वो हमारी पूरी उल्टी बनेगी। तो ये हमारी एट्थ रो भी कंप्लीट हो गई है। तो अब हमने यहाँ से जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई थी वैसे ही यहाँ से अब हमने स्टार्ट करनी है। तो आपका ये डिज़ाइन जो है ऐसे बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है। तो आज की वीडियो फ्रेंड्स आपको कैसी लगी? आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और जो मेरे चैनल पर आज नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट भी ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। आप हमेशा वीडियोस तो देखते हैं लेकिन लाइक करना हमेशा भूल जाते हैं, तो प्लीज़ फ्रेंड्स ऐसा मत कीजिए, आप आप लाइक भी वीडियो को ज़रूर कीजिए। और तब तक मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय बाय।